आप सभी का Study4Goals पर स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज की क्लास अजगर नाटक का तीसरा क्लास है और आज की क्लास में हम अजगर नाटक सीरीज के पहले अंक के तीसरे दृश्य से लेकर छठे दृश्य तक के हिंदी भावार्थ को समझेंगे और इनसे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी देखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तीसरे दृश्य के जो पात्र हैं फ्रेंड्स वो हैं गोबरा और सुगिया। इन दोनों के बीच में ही तीसरे दृश्य का संवाद टिका हुआ है। और यह जो दृश्य है ना, इसमें क्या है तो इसमें सुगिया गोबरा की आस लगाए बैठी हुई रहती है कि कुछ अन्न का जुगाड़ हो जाएगा, उसके बाद दोनों मिलकर खाएंगे। लेकिन गोबरा क्या होता है, वो खाली हाथ ही लौट कर आता है और सुगिया से उल्टा ही वो खाना मांगता है। लेकिन सुगिया यहाँ पर गुस्साई हुई रहती है क्योंकि उसके पास तो अन्न नहीं होता है, जिसकी वजह से वो कुछ बना नहीं पाती है। इसीलिए सुगिया गुस्से से कहती है, अपनी किस्मत पर रोती है। गोबरा से नाराज़ होकर सुगिया उसे लड़ने लगती है। फिर लास्ट में क्या होता है तो ये जो गोबरा है सुगिया को समझाता है और दोनों अपनी दशा और अपनी किस्मत को कोसते हुए पानी पीकर सो जाते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं इन दोनों के बीच में क्या क्या बातें हुई हैं और इन सारे दृश्यों के हिंदी भावार्थ को समझेंगे, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले जो स्थान है ये कहाँ का है, तो गांव के बीच गोबरा का झोपड़ी है। जो गोबरा का घर है ना वो गांव के बीच में है। और समय कब का है, तो समय शाम का है। अब इसमें सुगिया और गोबरा के बीच में संवाद होता है। तो चलिए इसमें देखते हैं और कुछ भी। तो पश्चिम की तरफ सूरज डूब रहा है। गांव के रास्ते गाय बकरी चरते हुए अपने अपने घरों में घुसते जा रहे हैं। चारों तरफ के रास्ते में धूल उड़कर चरवाहे के सर पर गिर रहा है। उसी वक्त गोबरा थका हुआ अपना घर घुसता है और अपनी पत्नी को देखकर घर से, उसकी जो पत्नी है ना, फिर गोबरा को देखकर घर से क्या करती है तो बाहर जाने लगती है। तो फिर सुगिया उससे कहती है गोबरा से कि आए आज पूरे दिन कहाँ थे, आपको पूरे गांव खोजे खोजे हम, परंतु आप कहीं भी आपका अता पता नहीं चला। तो फिर गोबरा कहता है उससे कि मुझे ढूंढती कैसे, हम यहाँ रहते तब ना। तो सुगिया पूछ रही है उससे कि कहाँ गए थे। तो फिर गोबरा कहता है कि जाएंगे कहाँ, पेट की चिंता में। तो फिर सुगिया उससे कहती है कि कोई जुगाड़ हुआ क्या? तो गोबरा बोलता है कि नहीं, कोई जुगाड़ नहीं हुआ। सुगिया फिर पूछती है क्यों नहीं हुआ? तो फिर गोबरा कहता है क्यों का आप क्या तुम्हें बताऊं, गरीब दलित लोगों का संसार में कोई नहीं पूछता है, इनका कोई नहीं होता है, इन इस संसार में गरीब होना बहुत मुश्किल है। अच्छा तुम्हें बाद में बताऊंगा ये सारी बातें, दिन भर कुछ खाया नहीं हूँ तो पहले मुझे कुछ खाने के लिए दे दो। तो इतने में सुगिया गुस्सा होकर बोलती है कि कुछ नहीं बनाए हैं। तो गोबरा पूछता है आश्चर्य होकर क्यों क्यों कुछ नहीं बनाई हो? तो फिर फिर सुगिया गुस्साते हुए कहती है कि तुम्हारे घर में क्या था? एक मुट्ठा तो मड़ुआ का आटा भी नहीं था। भूख से पेट में आग लगी हुई है, परंतु और करे भी तो क्या करें, सिर्फ नहर का पानी पी पी कर ही कितने दिन बचेंगे। तो फिर गोबरा कहता है कि क्यों, रात की जो बासी रोटी थी वो सब क्या हुआ? तो फिर सुगिया गुस्से में कहती है कि रखने से रहेगा क्या, दो रोटी था, सुबह दोनों बच्चे खाकर बाहर चले गए हैं। तो गोबरा कहता ओ भूख तो बहुत लगी है, परंतु अब क्या करें, एक लोटा पानी ला दो, पानी पीकर ही भूख मिट जाती है, ऐसा सुने हैं, तो पानी पी लेंगे और सो जाएंगे। तो सुगिया गुस्साते हुए एक फूटे लोटे में पानी लाकर गोबरा के आगे रख देती है। तो फिर गोबरा गोबरा जो है वो सुगिया से कहता है कि गुस्सा हो गई, इसमें गुस्सा होने की क्या बात है, जब भगवान हमें कुछ नहीं दिए तो और गरीब बनाए हैं तो अब गुस्साने गुस्साने पर क्या होगा। कितनी रात हमने पानी पीकर ही बिताई है, तो आज एक और रात अगर हम पानी पीकर बिता लेंगे तो क्या हम मर जाएंगे? तो फिर इसमें सुगिया कहती है कि अगर मर जाते तो अच्छा ही होता, जब से तुम्हारे साथ ब्याह करके यहाँ आई हूँ तब से आज तक ना पेट भर कर खाना खाई हूँ और ना ही अच्छा एक साड़ी पहनी हूँ, हमेशा फटे हुए कपड़ों में ही गुजारा की हूँ। तो फिर गोबरा उससे कहता है कि ये तुम सही बोल रही हो, परंतु इसमें मेरा क्या दोष है? तो सुगिया कहती है कि तुम्हारा अगर दोष नहीं है तो किसका दोष है? तो फिर गोबरा उससे कहता है कि नहीं, मैं कहाँ कह रहा हूँ, गलती समझो तो मेरी है या फिर भगवान की है, क्योंकि मेरी है कि मैं मेहनत नहीं कर पा रहा हूँ ज़्यादा, इसीलिए मेरे पास पैसे नहीं आ रहे हैं, तो फिर भगवान की गलती है कि उन्होंने मुझे गरीब क्यों पैदा किया। मतलब ये सारी बातें गोबरा कहना चाहता है। तो फिर सुगिया कहती है कैसे दशा दशा हमारी कब तक रहेगी, क्या हम ऐसे ही मर जाएंगे? तो गोबरा कहता है नहीं, मर कैसे जाएंगे, इस साल बहुत बारिश होगी, खेतों में धान मड़ुआ गुदली बहुत कुछ उपजेंगे, तुम्हारे घर में रखने की तुम्हें जगह भी नहीं होगी। तो सुगिया कहती है हाँ, तुम मन ही मन ये सब सोच रहे हो, ख्याली पुलाव पका रहे हो। तो फिर गोबरा कहता है कि इतना गुस्सा क्यों कर रही हो, ये सारी बातें टुंगरी बाबा के जो भक्त पुजारी बाबा है ना, उन्होंने ये सारी बातें सबसे कही है। तो सुगिया कहने लगी कि हाँ, वो तो आपके लिए भगवान है ना, भला वो कैसे झूठ बोलेंगे। तो फिर गोबरा कहता है कि देखो सुगिया, तुम्हें जो कहना है कहो मुझसे, ठीक है, ले, लेकिन ये भक्त जो हैं टुंगरी बाबा के, उनके भगत जी के बारे में कुछ भी मत बोलना, अगर बोली तो। इतने में सुगिया गुस्सा हो जाती है और कहती है बोलने से क्या कीजिएगा, हम जान से मारिएगा? तो गोबरा कहता है हाँ, हम जान से मार देंगे। तो सुगिया कहती है कि ये आदमी कभी भी मुझसे प्यार नहीं किया, कितना दुख मिला है इस घर में, दो बच्चों को जन्म दिए और आज ऐसा दिन आ गया है कि आदमी कहता है कि मैं तुम्हें मार डालूंगा। तो गोबरा बोलता है कि बोलने पर ही क्या मैं तुम्हें मार दूंगा या तुम मर जाओगी? तो सुगिया कहती है जब बोले तभी हम मर गए थे, यानी आपके मुंह से यह सारी शब्द जो निकली उसी शब्दों से मैं मर गई हूँ। आज मेरे माँ बाप जिंदा होते तो क्या ऐसी दशा होती मेरी।
तो फिर गोबरा कहता है कि बस इतनी सी बात पर तुम रोने लगी, ठीक है, आप कभी भी ऐसा हम नहीं बोलेंगे। तो फिर सुगिया कहती है, आप तो कितनी बार बोले हैं। तो गोबरा कहता है कि क्या करें सुगिया, भूखे पेट रहने पर गुस्सा आ जाता है, तुम मेरी पत्नी हो, भला तुम नहीं समझोगी तो कौन समझेगा, रात हो गया है, अब सुबह देखा जाएगा। तो सुगिया कहती है, कितनी कितनी रात आई और बीत गई, किसी तरह आज भी बीत ही जाएगा। तो ये सारे फ्रेंड्स, ये जो सारी बातें थी ना, यह तीसरे दृश्य की बातें थी। अब हम देखेंगे चौथे दृश्य को। चौथा दृश्य फ्रेंड तीन लोगों के बीच में होता है, जिसमें एक है जालिम सिंह जो थानेदार है, सेवक राम जो सिपाही है और शारदा प्रसाद है अग्नू लाला का मुंशी। ये चाहे तीनों लोग जो है ना, इनके बीच में यह बातें हुई है। और इसमें क्या होता है तो जो जालिम सिंह है ना, वो सेवक राम को पुलिस पेशा में दौलत कमाने का गुर दिखाता है। यानी वो अपने आप को दिखाता है कि देखो मैं पुलिस लाइन में कितना पैसा कमा रहा हूँ। वो बताता है कि गरीब हो या अमीर, किसी से हमदर्दी रहम नहीं करना चाहिए। इसी समय फिर क्या होता है, इनकी जो बातें होती है ना, तो शारदा प्रसाद प्रसाद आता है और गोबरा को जो गोबरा से जो साइन करवाता है ना पेपर में, स्टाम्प पेपर में, वो लेकर आता है और कहता है कि गोबरा हमसे पैसा लिया था लेकिन वो हमें दे नहीं रहा है, वो हमारे साथ धोखाधड़ी कर रहा है। तो ये सारी बातें ये चौथे दृश्य में की गई है। तो चलिए देखते हैं कि इसका स्थान क्या था, समय क्या था और क्या इसमें बातें हुई है, इसके हिंदी भावार्थ को। तो चौथा दृश्य में ये है कि स्थान कहाँ है, तो थाना का है और थाना क्या है, का नाम क्या है, चरक पहरी थाना। समय कब का है, तो सुबह का है। और ये जो थानेदार जो है वो कौन है, जालिम सिंह। वो अपने सिपाही सेवक राम से कहता है कि तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम एक सिपाही हो, यहाँ के सरकारी सेवक हो, तुम्हारे पास बल बुद्धि सब कुछ है, तुम थाना में परिवार छोड़कर सेवा करने नहीं आए हो। यानी वो जो जालिम सिंह है ना, वो सेवक राम से कहता है कि तुम परिवार छोड़ के यहाँ सिर्फ यहाँ की सेवा करने के लिए ही नहीं आए हो। तो सेवक राम कहता है जानते हैं हुजूर। तो फिर जालिम राम उससे कहता है कि फिर तुम बुद्धू की तरह काम क्यों कर रहे हो, ये जंगल झाड़ तुम्हें कोई काम नहीं देगा, काम जो देगा सिर्फ कमाओगे वही देगा। यानी वो जो से, ये है ना सेवक राम से जालिम कहता है कि जालिम सिंह कहता है कि सिर्फ काम करोगे तो नहीं चलेगा, पैसा कमाओ और उन्हीं पैसों से अपना परिवार को पालोगे, वही काम देगा। तो फिर सेवक राम कहता है कि ये भी मुझे पता है। तो फिर जालिम राम कहता है उसे कि तुम्हें कुछ भी नहीं पता है, जानते तो होते तो हम दोनों फ़ायदे में रहते, हम दोनों यहाँ चार साल से ज़्यादा हो गए हैं। तो फिर सेवक राम उनसे कहता है कि इसमें मेरी क्या गलती है, लोग यहाँ गरीब हैं, दिन रात मजदूरी करने के बाद ही भूखे रहते हैं, किसी का घर दरवाज़ा भी नहीं लगा हुआ है। तो जालीराम कहता है कि किसके घर दरवाज़ा है, किसके घर नहीं है, ये देखने के लिए सरकारी नौकरी तुम्हें नहीं मिली है, क्या तुम गाय हो, बुद्धिहीन हो?
ये सारे बातें जालिम राम कहता है। तो फिर सेवा राम सेवक राम उससे कहता है कि ऐसा कौन बोल सकता है कि मैं बुद्धिहीन हूँ या गाय हूँ? तो जालिम आंखें दिखाकर कहता है, कौन कह सकता है मतलब मैं बोल रहा हूँ तुम्हें, तुम गाय हो, मेरी बात मानो, मैं यहाँ का थानेदार हूँ, इसका मतलब तुम अच्छे से जानते हो कि थानेदार को कितनी बुद्धि होती है। तो सेवक राम फिर कहता है कि हम जानते हैं कि बुद्धि नहीं होती तो मंजिला घर बना पाते क्या, बेटी के शादी में पानी की तरह पैसा खर्च कर पाते क्या, ये काम आपके अलावा कौन कर सकता है? तो जालिम राम कहता है हाँ, अब तुम समझ, तुम्हें ये सारी बातें समझ आने लगी है और जब और अच्छे से समझ में आ जाए ना तब तुम भी मंजिला इमारत घर बना लोगे। तो फिर सेवक राम कहता है कि अब समझ, अब सब समझ में आ गया, अब हम भी घर बनाएंगे, बेटी के ब्याह में खर्च करेंगे। तो जालिम सिंह कहता है तब और देरी क्यों, जाओ और लोगों को पकड़ कर ले आओ थाना, मुझे पता है कि यहाँ के लोग सीधे हैं और एक बार डराने से सीधे पैसे निकाल देंगे। ये जालिम सिंह सेवक राम से कहता है। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक खोरठा का कोर्स जो परचेस नहीं किया है तो आप S4G से कंप्लीट खोरठा का कोर्स परचेस कर सकते हैं, जिसमें आपको complete video lecture, chapter wise sectional test, hand written PDF notes, विगत यानी प्रीवियस वर्ष के प्रश्न, full length Khortha test series और डाउट क्लियरेंस के लिए व्हाट्सएप ग्रुप प्रोवाइड कराया जा रहा है। और ये सारी सुविधाएं आपको रंजीत सर के द्वारा दी जा रही है, जिसमें आपका, आपको क्या फ़ायदा होगा फ्रेंड्स कि यहाँ से आप जो भी पढ़ाई करेंगे इन चीज़ों से, तो ये आपके एग्ज़ाम के लिए आपको और ज़्यादा अच्छे से तैयार करेगा। तो ठीक है, तो अब बढ़ते हैं आगे की ओर। फिर जालिम सिंह और सेवक राम के बातों के बीच में अघनू लाला के जो मुंशी है ना शारदा प्रसाद, वो आते हैं और जालिम सिंह से कहते हैं जोहार हुजूर। तो जालिम सिंह कहता है कि जोहार क्या बात है? तो फिर शारदा कहता है कि बात छोटी भी है और बड़ी भी है। तो फिर शारदा जो है ये बातें कहता है। तो फिर जालिम कहता है कि क्या कहना चाहते हो? तो फिर शारदा कहता है कि और क्या बोलूँ, कलयुग है, लोगों के ईमान धर्म बदल गए हैं। तो फिर इतने में जालिम कहता है कि मुझे ईमान धर्म मत समझाओ, साफ साफ कहो क्या कहना चाहते हो। तो फिर शारदा कहता है कि साफ साफ हम क्या बोलें, इस गांव का एक आदमी है गोबरा, वो पैसे लिया था, जब भूखे वो मर रहा था और गोबरा अपनी पूरी संपत्ति लाला को लिख दिया था, लाला यानी अघनू लाला को लिख दिया था। आज वो पलट गया है अपनी बातों से, कहता है कि हम पैसे नहीं लिए हैं। तो जालिम राम इतने में कहता है, जालिम सिंह इतने में कहता है कि इसमें सब लिखा है, वो अपनी सारी संपत्ति बेच दिया है, फिर वो झूठ क्यों बोल रहा है? तो शारदा बोलता है झूठ नहीं हो सकता है ये, और मेरा जो लाला है ना वो न्याय प्रेमी है, यानी अघनू लाला जो है वो न्याय प्रेमी है, वो कभी भी झूठ नहीं बोलेंगे, अन्याय नहीं कर सकते हैं। तो जालिम सिंह जो है वो कहता है कि हम यहाँ के थानेदार हैं और इस क्षेत्र का मालिक, मेरे रहते हुए अन्याय यहाँ नहीं हो सकता है। सेवक राम को बुलाता है। तो सेवक राम कहता है कि जी हुजूर कहिए क्या बात है। तो फिर जालिम सिंह कहता है कि तुम सारी बातें सुन लिए हो ना?
तो सेवक राम उनसे कहता है कि हाँ। तो जालिम सिंह फिर कहता है कि तैयार हो जाओ, मेरे साथ चलो, चलकर देखते हैं कि कौन है यह गोबरा। तो फिर शारदा उनसे कहता है कि आप नहीं देखेंगे तो कौन देखेगा, ये काम आज ही हो जाए तो ठीक है। इतने में जालिम राम उसे इनडायरेक्टली बोलता है कि आ, सब ठीक रहेगा तभी ना मैं ठीक से आ, उसके सामने जाऊं, यानी वह उस काम को करने के लिए उससे रिश्वत मांगता है इनडायरेक्टली। तो शारदा प्रसाद कहता है कि सही बात हुजूर, आपको ठीक रखने के लिए तो लाला ने मुझे यहाँ भेजा है, एक पैकेट देते हुए, यानी उस पैकेट में पैसा भरा हुआ था, वो पैकेट जालिम सिंह को देता है और कहता है कि आपका ख्याल नहीं रखूँगा तो किसका ख्याल रखूँगा। तो फिर फिर जालिम सिंह कहता है कि यह क्या है? तो शारदा कहता है बच्चों के लिए लाला जी कुछ दिए हैं। जालिम ठीक है, तुम्हें पता है ना कि मुझे सब पसंद नहीं है ये सब, पर बच्चों के नाम का लिया हुआ है इसलिए हम इसे रख ले रहे हैं। यानी वो लालच तो लालची तो था ही, लेकिन डायरेक्टली वो बोल नहीं पा रहा था, इसी की वजह से बच्चों का सहारा लेकर वो पैकेट को रख लेता है। फिर फ्रेंड्स यहाँ पे शारदा प्रसाद है, ना कि सेवक राम, ठीक है। तो शारदा प्रसाद कहता है जालिम सिंह से कि अब हम जा सकते हैं? तो जालिम सिंह कहता है कि हाँ जाओ, सबसे पहले तुम्हारा ही काम होगा, क्या करना है और नहीं करना है ये मुझे पता है। तो फिर जालिम सिंह कहता है फिर कि बुद्धि रहने से भगवान छप्पर फाड़ कर देते हैं और बैठे बैठे देखो आज मुझे आहार मिल गया। इतने में सेवक राम कहता है कि अजगर क्या काम करता है, उसके मुंह के पास शिकार खुद चल कर आता है, यानी वो जालिम सिंह को अजगर से तुलना करता है। तो जालिम कहता है आज तुम्हें थोड़ी बुद्धि ज़्यादा हो गई, इसी तरह बुद्धिमान बनो और पेट भरता रहेगा। तो फ्रेंड्स ये तो सारी थी चौथे दृश्य में बातें। अब हम देखेंगे पांचवें दृश्य को, और पांचवें दृश्य में क्या है तो मंगरा और फुलवा के बीच में बातें हुई है। मंगरा कौन है? तो अग्नू लाला का बेटा है, फुलवा महारायण जाति की एक युवती है। तो देखते हैं इसमें क्या है। तो मंगरा क्या है, वह छोटी जाति की एक युवती है, फुलवा उससे प्यार का इजहार करता है, फुलवा को अपनाने का वो वादा करता है। फुलवा इस बात पर शंका करती है कि जाति भेद के आड़े आने की वजह से वो इस चीज़ को मतलब सोचने पर मजबूर हो जाती है क्या क्या वो मंगरा उसे अपनाएगा, क्योंकि ये जो फुलवा है वो छोटे जात से है और मंगरा बड़े जात से है, और इन दोनों के जात में जो फ़र्क है उसके वजह से समाज वाले इन्हें अपनाएंगे नहीं। तो ये सारी बातें इस पांचवें दृश्य में की गई है। तो चलिए देखते हैं कि इन दोनों के बीच में क्या बातें हुई है। तो ये इस जो पांचवें दृश्य का जो स्थान है ना फ्रेंड्स, वो है परास पेड़ के वन में। वन के बीच में एक रास्ता है, चारों तरफ वन फूलों से भरा हुआ है। सामने एक नहर में साफ पानी बह रही है। पंछियों की मधुर आवाज़ से वन गूंज रहा है। सुबह के वक्त फुलवा और मंगरा एक दूसरे का हाथ पकड़ते हुए आते हैं। फिर इसमें मंगरा कहता है फुलवा से कि देखो फुलवा, ये झारखंड का पलास का वन है, चारों तरफ पलास का फूल भरा पड़ा है। तो फिर फुलवा कहती है कि चारों तरफ फूलों के साथ वन के पंछी भी जो है ना कितने खुश हैं, किसी प्रकार की समस्या नहीं है, ना ही कोई चिंता है। हम सोच रहे हैं कि हम भी बन के पंछी बन जाएं। तो फिर मंगरा उससे कहता है कि तुम क्या वन के पंछी पंछी से कम हो? तो फुलवा कहती है जो समझो पर वन की पंछी नहीं है। मंगरा कहता है हम सही समझ रहे हैं फुलवा, कभी भी नहीं, तुम कभी मतलब हम कभी भी गलत नहीं समझ सकते हैं। तो इतने में फुलवा कहती है कि और हम समझ क्या कि क्या करें, इंसान में जन्म लिए हैं वो भी स्त्री में, मनुष्य जन्म कष्टों से भरा हुआ है, सोच कर तो देखो। तो फिर मंगरा कहता है कि सोच कर क्या करें, तुम जब से मिली हो तब से सारी चिंताएं दूर हो गई है, तुम्हारे बिना हम कभी भी नहीं रह सकते हैं। तो फुलवा उससे कहती है कि यह बस सपना है और सपना कभी भी सच नहीं हो सकता है। तो इतने में मंगरा उससे कहता है कि परंतु मेरे लिए सच होकर ही रहेगा। तो फुलवा कहती है कि ऐसा कैसा हो सकता है, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो मंगरा कहता है क्यों फुलवा, तुम्हारे अंदर मेरे लिए कोई जगह नहीं है क्या? तुम मुझसे प्यार नहीं करती हो क्या? हम एक साथ रह नहीं सकते? तो फिर फुलवा कहता है कि तुम मेरे अंदर क्या, तुम तो मेरे रोम रोम में बसे हुए हो, पर तुम्हें छोड़कर फुलवा कभी फुलवा नहीं रहेगी। तो मंगरा टोकते हुए कहता है कि तब तुम ऐसी बातें क्यों बोल रही हो? तो फुलवा कहती है हाँ मंगरा, ये समाज हमें एक साथ रहने नहीं देगा। तो मंगरा उससे पूछता है क्यों? तो फुलवा बोलती है कि हमारी जात अलग है, तुम्हें पता है कि हम महाराइन हैं, महाराइन जात से हैं, मतलब अछूत सबसे छोटे जात से हैं। तो फिर इसमें ही इतने में टोकते हुए मंगरा कहता है कि हम नहीं मानते, सब मनुष्यों की एक ही जात होती है। फुलवा कहती तुम्हारे बोलने से क्या होगा, तुम्हारे माता पिता और समाज ऐसा मानेंगे तब ना। तो फिर मंगरा कहता है कि देखो हम किसी के भी गुलाम नहीं हैं, अपने मन का गुलाम है, जो सही लगेगा वही करूँगा। तो फिर फुलवा उससे कहती है कि ये तुम्हारी गलती है, अकेले क्या करोगे, समाज से कैसे लड़ोगे। तो फ्रेंड्स चलिए आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़ देख लें कि अगर आप झारखंड सचिवालय की तैयारी बहुत ही अच्छे से करना चाहते हैं तो खोरठा भाषा का पेपर थ्री का ये जो टेस्ट सीरीज़ है ना, fifty full length test series आपको टू नाइन्टी नाइन में मिल रही है, जिसमें आपको topic topic wise sectional test मिलेगा, ऑल प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चंस मिलेंगे और ये सारे जो क्वेश्चंस सेक्शनल टेस्ट है ना, ये सारे विशेषज्ञों द्वारा संकलित है। तो फ्रेंड्स इसे परचेज करना बिल्कुल भी ना भूलेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फिर इतने में मंगरा क्या कहता है कि तुम्हारा प्यार है मेरे पास, तो इस इसके वजह से मैं समाज से लड़ लूँगा, और रास्ता है मनुष्य के लिए जिस पे चलने से होगा मनुष्य का विकास, यानी अगर कोई एक आगे नहीं बढ़ेगा तो इस संसार का विकास नहीं होगा। तो फिर इतने में फुलवा कहती है कि इस रास्ते में कांटे ही मिलेंगे, पार कर सकोगे? तो मंगरा उसे कहता है कि इंसान ख़त्म हो सकता है पर उसके लिए जो प्रगति की जो रास्ते रास्ते होते हैं ना, वो कभी रुक नहीं सकते। हो सकता है कि इस रास्ते में मेरे बाद हज़ारों लोग और चलें, तब एक नया समाज बन जाएगा, ना जात रहेगा ना ही कोई छोटा बड़ा रहेगा। इतने में फुलवा उसको टोकते हुए कहती है, कितनी अच्छी सोच है तुम्हारी, सबके विचार ऐसे हो तो सभी लोग मिलजुल कर ही रहेंगे, जहाँ मनुष्य एक साथ रह सकें। तो फिर मंगरा कहता है, उसको बुलाता है कि फुलवा, तो फुलवा बोलती है हाँ क्या क्या हुआ? तो फिर मंगरा कहता है, आज तुम मेरी हाथ में अपना हाथ दे रही हो। तो फुलवा कहती है, आज मैं खुद को तुम्हें समर्पित कर रही हूँ, परंतु मंगरा कभी मेरा साथ बिल्कुल नहीं छोड़ना। तो मंगरा कहता है कि ऐसी कभी नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा, जब तक मैं ज़िंदा रहूँगा तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगा। तो फिर फुलवा उससे कहती है कि आज फुलवा अछूत महाराज जाति की नहीं रही, आज फुलवा फूलों फूलों के रंग में रंग गई। तो ये सारा दृश्य था फ्रेंड्स पांचवें दृश्य में, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं छठे दृश्य की ओर, और छठे दृश्य में अघनू लाला और मंगरा के बीच में बातें होती है। अगलू मंगरा कौन है? तो अघनू लाला का बेटा है। इसमें मंगरा फुलवा से मिलने की सूचना मतलब अघनू लाला को मिल जाती है, जिसके वजह से अघनू लाला जो है ना वो मंगरा से बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाता है। तो मंगरा को अघनू लाला बहुत डांटता है और ये सारी बातें इस दृश्य में है। तो चलिए देखते हैं कि इनमें क्या क्या बातें हुई हैं। तो इसका जो स्थान है अघनू लाला का बैठक खाना है। समय कब का है? तो शाम का है। अघनू लाला कहता है मंगरा से कि मंगरा को देख कर कहता है क्या रे कहाँ गए थे? तो मंगरा कहता है कहीं भी नहीं। अघनू लाला कहता है फिर झूठ बोल रहे हो गधे, मुझे पता है कि तुम अभी पलास के वन से आ रहे हो। तो मंगरा फिर थोड़ा सा हिचका हिचकिचाते हुए कहता है हाँ गए थे तो क्या हुआ? अघनू लाला ये बोलो कि क्या नहीं हुआ, तुम एक चमार महाराज बेटी के साथ तुम वहाँ क्या कर रहे थे? मंगरा कहता है कि कुछ भी नहीं। फिर अघनू कहता है कि फिर बोल रहे हो कुछ भी नहीं, जिसके छूने से लोग अशुद्ध हो जाते हैं उसके साथ तुम रासलीला करके आ रहे हो, मुझे तुम समाज में कहीं का नहीं रखोगे, कल पूरे समाज वाले मुझ पर थूकेंगे, तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम्हारा स्थान क्या है समाज में। तो मंगरा कहता है कि मनुष्य के समाज में हम भी एक मनुष्य हैं। तो फिर अघनू कहता है कि इंसान इंसान है पर वो महारा अछूत जाति है। तो फिर इसमें मंगरा कहता है कि महाराज मोची आपके नज़र में होगा, परंतु वो भी तो इंसान है ना, और इंसान इंसान में भेद क्या है? तो अघनू गुस्साते हुए कहता है मंगरा से कि ये तुम बोल रहे हो या या ये क्या अघनू लाला का बेटा बोल रहा है? वाह रे बेटा, तुम थोड़ा पढ़ लिख के आ लिए अंग्रेजी, तुम तो जात पात सब भूल गए हो। इतने में अघनू मंगरा उस उनसे कहता है कि ये समझना आपकी गलती है, आज पूरी दुनिया है ना बदल रही है, सारे लोग बदल रहे हैं, परंतु आपकी जो सोच है ना जात ऊंच नीच धर्म वाली कर्म की, वो नहीं बदल रही है। संसार में एक ही जाति है, वो है मनुष्य इंसानियत की। मनुष्य सेवा से बढ़कर कोई धर्म या कोई कर्म नहीं होता। तो फिर लाला अघनू लाला कहता है कि बस अब कुछ नहीं सुनना है मुझे, समझ गए हैं तुम्हारी बुद्धि भ्रष्ट हो गई है। महाराज जो अछूत लड़की है ना वो तुम्हारी बुद्धि को क्या की भ्रष्ट कर दी है। तो फिर मंगरा कहता है आज समझ आया मुझे कि आप जैसे लोग कभी समाज का भला नहीं होने देंगे। तो फिर अगनू गुस्सा होते हुए कहता है कि तब तुम क्या करोगे? मंगरा, हम क्या करेंगे ये आपके साथ साथ पूरे समाज वाले देखेंगे। तो फिर अगनू उनसे कहता है कि देखने से पहले मैं थोड़ा सुन लूँ। तो फिर मंगरा गुस्साते हुए कहता है कि मसाल जलाकर गांव और वनों में आग लगा देंगे, चारों तरफ जले मसाल के लो से एक नए सवेरे की शुरुआत होगी। तो अगनू फिर गुस्सा होते हुए कहता है कि सुबह के होने तक तुम बचे रहोगे, ये शौक तुम्हारा कभी भी पूरा नहीं होगा। तो मंगरा कहता है ठीक है, तो ये आप भी देख लीजिएगा कि किसका शौक पूरा होता है। तो फ्रेंड्स ये सारी बातें किसमें थी, छठे दृश्य में थी, ठीक है। अब हम और आगे बढ़ेंगे छठे दृश्य में। तो फिर अगनू कहता है कि जाओ तुम मेरे बेटे, मतलब आज से तुम मेरा बेटा नहीं रहे, मेरे लिए तुम आज से मुझ पर तुम्हारा आज से कोई अधिकार नहीं रहा, आज से तुम भी महार चमरा चमार बन गए हो, आज से इस घर में के द्वार में तुम्हारे लिए हमेशा के लिए बंद हो गया है। तो फिर मंगरा कहता है कि आपका द्वार बंद होने से क्या होता है, आपके एक द्वार बंद होने के बाद हजार लोगों के दिल में मेरे लिए हजार द्वार खुल जाएंगे, पूरे झारखंड वासियों के दिल में मेरे लिए द्वार खुला है, तो मैं वहाँ जाकर रहूँगा। फिर अगनू कहता है गुस्सा से, तुम जा रहे हो यहाँ से कि नहीं? चिट्ठी के चींटी के पैर सॉरी चिट्टी के पर निकलने के बाद उसकी मृत्यु हो जाती है, तुम भी मरोगे। मंगरा कहता है हम तो मरेंगे ही, पर आप मत मरिएगा, और ज़्यादा दिन नहीं है जब ये ज़मीन की आग की लपटों में जल उठेगी, यानी ये ज़मीन लोगों के प्रगति में, लोगों के विद्रोह में जल उठेगी। तो फ्रेंड्स ये सारी बातें थी छठे दृश्य में। अब हम सारे दृश्यों से संबंधित कुछ कठिन शब्दों के हिंदी भावार्थ को समझेंगे। तो उसमें सबसे पहला है डहरे, जिसका मतलब होता है रास्ता। आप पिंधलो मीन्स पहनना, उलेट मीन्स पलटना, गाछे मीन्स पेड़ों का, बुझवे मतलब समझना, जाइत मतलब जाति। फ्रेंड्स ये सारे दृश्य में कोई ज़्यादा कठिन शब्द नहीं है, जिसकी वजह से ज़्यादा कठिन शब्दों को मैं यहाँ नहीं लिखी हूँ। अब बढ़ते हैं कुछ प्रश्नों की ओर। आज का पहला प्रश्न है कि गोबरा जनी की नाम हले? तो गोबरा की जो पत्नी है उसका नाम था सुगिया। दूसरा प्रश्न है कि चरक पहरी थाना के थानेदार की की नाम? तो जो चरक पहरी के जो थानादार थे उसका नाम था जालिम सिंह, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। सेवक राम केकर सिपाही हकै? तो जो सेवक राम है ना वो जालिम सिंह का सिपाही है, यानी चरक पहरी जो थाना है वहाँ का सिपाही है। फिर अगला प्रश्न है कि मंगरा के चरित्र कैसन है? तो मंगरा के जो चरित्र है ना शिक्षित और समतावादी है। फिर अगला प्रश्न है कि मंगरा ककर बेटा हकै? तो मंगरा अगनू लाला के बेटा हकै। अब अगला प्रश्न है कि बुझा है तोर गाते रक्त भे गेल हो, ई केकर कथन लागे? तो ये अगनू लाला गोबरा से कहता है कि तुम्हारे शरीर में खून हो गया है, ठीक है।
अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है कि फुलवा कौन जात के हक है? तो फुलवा महरा यानी चमार जात की है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। पहरी बाबा मंदिर के पुजारी की नाम है के? तो पहरी बाबा मंदिर के पुजारी के नाम है बाबा भगत। अगला प्रश्न है कि परास बन के जिक्र कौन दृश्य करल है? तो परास बन के जिक्र पांचवा दृश्य में करल है, ठीक है। अब अगला प्रश्न है कि मंगरा केकर खातिर अपन बाप से लड़े है? तो मंगरा फुलवा के खातिर अपन बाप से लड़े है। अगला प्रश्न है कि सेवक राम कौन थाना के सिपाही हकै? तो सेवक राम चरक पहरी थाना के सिपाही हकै। अगला प्रश्न है कि विश्वनाथ दसौंधी जी कौन साले श्रीनिवास पानूरी स्मृति सम्मान से सम्मानित भेले? तो यह 1992 में श्रीनिवास पानूरी स्मृति सम्मान से सम्मानित हुए थे, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आज के सीरीज में इतना ही था। अगला जो सीरीज आएगा, अगला जो क्लास होगा, उसमें हम दूसरे अंक के दृश्य को देखेंगे। आपका हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स।